Alkynes या एसिटाइलीन्स, इस वीडियो लेक्चर में इनका introduction समझते हैं। These are unsaturated aliphatic hydrocarbons having at least one triple bond between carbon atoms. Unsaturated hydrocarbons और एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन को दो मेन कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है। एक हैं एरोमेटिक, दूसरे हैं एलिफेटिक। एरोमेटिक बेंजीन और इसके डिराइवेटिव्स, जबकि alkane, alkene, alkyne, cycloalkane, cycloalkene, cycloalkyne they are known as aliphatic. Unsaturated जिनमें कार्बन के दरमियान कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो या कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड हो, they are known as unsaturated. तो इसमें जो ट्रिपल बॉन्ड वाले हैं they are known as alkynes, और इनका जो पहला मेंबर है that is H C triple bond C, जिसका नाम है ईथाइन। तो commonly it is known as acetylene. तो इस वजह से सारे होमोलोगस सीरीज़ को एसिटाइलीन्स नाम भी दिया गया है। जो मानोवाइन्स हैं जिनमें एक ट्रिपल बॉन्ड हो, monoynes, one triple bond between carbon atoms, तो उनका जनरल फार्मूला जो हमें मिलता है that is C N H two N minus two, where N shows the number of carbon atoms. For example, हम लेंगे स्टार्ट कार्बन टू से, क्योंकि हमने शर्त लगाई है कि कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड होना चाहिए, तो वो दो कार्बन के दरमियान हो सकता है, एक में नहीं हो सकता। तो सी टू, अब यहाँ पे two twos are four minus two, तो H two. This is ethyne या commonly known as acetylene. C three और ये हो जाएगा H four, so it is propyne. इसी तरह सी फोर एच सिक्स तो हो जाएगा ब्यूटाइन।
C five H eight pentyne. और इसी तरह सी सिक्स हाइड्रोजन आप लगा दें, इसको हम कहेंगे हेक्साइन। सी सेवन एच हो जाएंगे ट्वेल्व, तो ये हेप्टाइन। बाकी आप ट्राई करें C eight, C nine, at least C ten तक आप ट्राई करें। हाइड्रोजन उसके साथ लगाते जाएं तो एट वाला ऑक्टाइन, नाइन वाला नोनाइन और टेन वाला डिकाइन। अब अगर हमसे इनका स्ट्रक्चर पूछा जाए कि किसी एक का स्ट्रक्चर ड्रा करो, सपोज that is pentyne, और उन्होंने ट्रिपल बॉन्ड की पोजीशन नहीं बताई कि पेंटाइन का स्ट्रक्चर ड्रा करें, पेंटाइन, तो पेंट से आपका जहन होना चाहिए कि we have five carbons, और फिर फार्मूला अप्लाई करोगे दो पाँच दस माइनस टू बिकम्स एट, तो सी फाइव एच एट। तो आप क्या करें, पांच कार्बन का चेन बना दें, वन टू थ्री फोर फाइव, और अपनी मर्ज़ी से कहीं पर भी दो कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड बना दें। फॉर एग्जांपल हम इधर बना रहे हैं, that is. अब बाकी कार्बन के चार बॉन्ड पूरे करते जाएं, because carbon is tetravalent, तो इसके तीन बॉन्ड रहते हैं तो ये बना दिए, इसके दो बॉन्ड रहते हैं, दो ऑलरेडी बना चुका है, इसके चार बॉन्ड पूरे हो गए हैं, तीन ट्रिपल बॉन्ड की शक्ल में और एक सिंगल बॉन्ड। इस कार्बन के भी चार बॉन्ड पूरे हो गए हैं और ये कार्बन चार बॉन्ड। अब हाइड्रोजन बाकी लगा दें तो hydrogen, hydrogen, this is hydrogen, और इस तरह से अगर आप हाइड्रोजन को गिन लोगे तो you will get eight hydrogens, a total of eight hydrogen. ये इसका एक्सपेंडेड फॉर्म हुआ। इस तरह फॉर्म ड्रॉ करोगे तो आपकी प्रैक्टिस फिर मज़ीद बढ़ जाएगी, लेकिन इस फॉर्म में आपके साथ गलती करने की चांसेस कम रहेंगी। अब कंडेंस फॉर्म में या चेन फॉर्म में इसको लिखेंगे तो ये हो जाएगा C H three, this is C H three, single bond carbon, triple bond carbon, उसके बाद फिर ये जो है it is C H two और आखिर वाला सी एच थ्री। ये हुआ उसका चेन फॉर्म।
कभी-कभी स्केलेटल फॉर्म आपसे पूछा जाए कि इसका स्केलेटन फॉर्म बना दें, तो आप यूँ शुरू करें। ये जो शुरू कर रहा हूँ ये वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच कार्बन हुए। अब मैंने ये बनाया पेंटेन। अब यहाँ पे दूसरे कार्बन पे डबल, अ, ट्रिपल बॉन्ड है, तो ये वन कार्बन, ये हुआ दूसरा कार्बन। इधर आप एक डबल बॉन्ड बना दें, तो ये अब अगर कहेंगे तो ये हुआ पेंटीन, टू पेंटीन। लेकिन हमने पेंटाइन बनाना है तो इधर ट्रिपल बॉन्ड बना दें, तो ये हुआ उसका स्केलेटन फॉर्म यानी टू पेंटाइन। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस करें और मुख्तलिफ जो Alkynes हैं उनके स्ट्रक्चर ड्रा करते जाएं। If you don't use it you will lose it. Practice makes a man perfect. Next lecture में इनका नोमेनक्लेचर समझते हैं।